तो दोस्तों आज हम लगाने जा रहे हैं पर्सलीन का प्लांट यह प्लांट कटिंग से बहुत ईजली लग जाता है और मैं इस बास्केट में पर्सलीन का प्लांट लगा रही हूं तो इस बास्केट में औरेडी बहुत से होल है और यहां से पानी बहुत ईजली निकल जाएगा और बहुत ज़्यादा चांसे है कि स्वाइल भी यहां से बाहर आ जाए इसलिए मैं यहां पर यह कप्ड़े का यूज कर रही हूं साइट साइड में नीचे मैं इसको कवर नहीं करूंगी तो दोस्तों अगर आपके पास भी ऐसा कुछ बास्केट है तो आप इस तरह का यूज कर सकते हैं और यह पर्सलेन का प्लांट मुझे बलकुल फ्री में मिली है दोस्तों जो कि मेरी मम्मी ने गाउन से लाया है तो चलिए दोस्तों अब मैं इस प्लांट को लगा की बहुत कम जरूद परती है और यह बहुत अच्छा फ्लावरिंग करता है और यह पर्सलेन का प्लांट है और इन्ज कलर का फ्लावर है तो मैं यहाँ पर वन-बाई-वन यहाँ पे कट करके रखी हूँ सारा और यह पे इस पिट्टी में वन बैई-वन हम डिप करेंगे इसको लगाने का प्रोसेस बहुत इजी है, सिंपल है और इसको ज़्यादा केयर करने की जुरूद नहीं पड़ती है, सिंपली आप इसको सनलाइक में रखिए और पानी की जुरूद भी इसको बहुत कम है पड़ती है, बट हाँ रेगुलर पानी देजिये, बट ओबर पानी नहीं देना है इस प्लांट में, और ध्यान रखिए जब पानी डाले तो वो पानी निकल जाना चाहिए, गमने में रुखना नहीं चाहिए पानी, तो यहां पर मैंने सारा प्लांट को अच्छे से लगा दिया है, और मेरे helping के लिए ये पीफो मेरे साथ है garden में, और इसको भी बहुत अच्छा लगा मेरे साथ प्लांटिंग करने में, अन मुझे भी बहुत अच्छा लगता है इसके साथ, अब मैं यहाँ पर कुछ ऊपर में भी स्वाइल को डाल दे रही हूँ क्यूंकि यह अच्छे से बैड शार और इस टाइप से थोड़ा से स्वाइल से इसको मैं भर जो अब यह मेरा प्लांट बिल्कुल रेडी हो चुका है अब बस इसमें जरूरत है पानी की तो मैं यहाँ अब पानी डाल दे रही हूँ तो यह मेरा बिल्कुल लग चुका है प्लांट अब मिलती हूँ मैं गार्डन थेरपी के नेक्स्ट वीडियो में और फोर्गेट तो हिट दे लाइक और सब्सक्राइब बटन थेंक यू